श्रीक्रिष्न का नही आलाल कीजे, स्रे निजानन्द स्वामी कीजे, स्रे प्राणनात प्यारे कीजे ए जाए ना उलंगी देखीती, ना कच्छो होए पहचान, तो दुलाह कैसे पाईये, जाको नेका न सुन्यो निसान, जाको नेका न सुन्यो निसान कलस्षिंदी का दूसरा प्रकर्ण और उसकी तेश मिचोपाई खसमजो न्याराद्वितसे, स्रे क्रिष्न का नही आलाल कीजे इससे पूर्व में ये कहा था, कि इस माया को पार करके, उसमें विखास करके, इस ब्रह्मान्द के मूल में, अक्षर ब्रह्मा के अभ्याकृत में, काल निरंजन शक्ती है, काल निरंजन पुरुष है, उससे ये ब्रह्मान्द बगरे बनते हैं, तो उसको पार करके कैसे जाया जा सकता, परमात्मा तो उससे दूरी है, उनके विखाय में तो कुछ सुना भी नहीं है, शाष्त्रों में भी संकित किया है, ज्यादा बरणन नहीं है, तो उसकी बात कह करके, अब कह रहे हैं, खसम जो न्यारा द्वेट से, खसम परमात्मा, खसम का ततपर ये स्वामी भी होता है, और दूसरा अर्थ ये भी है, खा, खम आकास, आकास के समान सर्वव्याप, आकास की भाती सर्वव्यापी हो, उसको भी उस परमात्मा को विखास हम कह सकते हैं, तो ऐसे परमात्मा इस द्वेट जगत से दूर हैं, और अठाय और सब द्वेट हैं, परमात्मा को छोड़ करके, परमात्मा और उनका धामन को छोड़ करके, ये सारी दुनिया हैं, वहाँ द्वेट की हैं, तो इस द्वेट जगत में रहा करके, जिन लोगोंने साधनाएं की हैं, ज्यान प्राप्त किया हैं, उन्होंने भी द्वेट की ही बात कई हैं, द्वेट से परे, नहे चल, निश्चल, अखंड ठोर, अखंड भूमी का, उसकी बात किसी ने नहीं कही हैं, तो पाये कैसी रीत, ऐसी स्थिति में पूर्ण ब्रह्म परमात्मा को कैसे पाया जा सकता है, उस दुलहा को, स्वामी को कैसे पाया जा सकता है, जो इस द्वेट जगत से भिन्न है, पर है, विशिष्ट है, ए मत बेद बेदान्त की, बेद बेदान्त में इस प्रकार के अनेक मत चलते हैं, शाष्ट्र सबों ए ग्यान, बहुत से शाष्ट्रों में भी इस प्रकार का ग्यान है, शाष्ट्रों के बचनों को लेकर के साधक लोग, विद्वान लोग, साधो लोग ज्यान उपदिश देते हैं, आगे मोहन देवे जान, किन्तो मोह में इतना प्रवल शक्ती है कि वो हो उन लोगों को उससे आगे जाने देता ही नहीं है, तो मोह थवा अग्यान, ब्रह्म, माया, अविद्या, यही उन सब के ख्षमता को शिथिल कर देती हैं, अखंड भूमिका का वर्रन नहीं कर पाते हैं, याविद ग्यान जो चर्च ही, इस प्रकार ग्यान की चर्चा होती है, अनिक लो ग्यान की बात करते हैं, उसे तो ब्रह्म ग्यान भी ग्यानी है, किन्तो इसके लिए कहा गया है कि एक अपराविद्या है और एक पराविद्या है तो अपराविद्या जिससे दुनिया का ज्ञानप्राप्त होता है और पराविद्या वो है जिससे अभिनासि परमात्मा का ज्ञानप्राप्त होता है उसमें भी पूर्णब्रह्मपरमात्म का स्वरूप उनका धाम उनकी लीला उसका वरनन होता है जहां होता है उसको ब्रह्मविद्या कहते हैं तो शाष्त्रों में अपरा ज्ञान बहुत है, पराविद्या भी है और ब्रह्मविद्या भी है, किन्तो पराविद्या और ब्रह्मविद्या को पहचानने वाले लोग बहुत काम है, उनके प्रतिरुचित रखने वाले लोग काम है, इसलिए शाष्त्रों का अध्यन करते हु तो इससे रह जाती है, उपर उपर ही आगे पहुंच जाते हैं, फिर अपरा विद्या की बात शुरू होती है, इसलिए इस प्रकार ज्ञान की चर्चा दुनिया में होती है, सो में देखे आचित लाए, तो मैंने भी इस विश्ञाय में ध्यान दे करके सुना, आचित लगा करके जानना चाहा, तब यह पता चला, जयोमनवा शुपने मिने, बेसुदध गोते खाए, जैसे मन सुपन में अलग-अलग परकार्शे गोता लगाता रहता है, और गोता खाता रहता है, खास में कहा जाए, तो गोता खाता रहता है, कुछ प्राप्टा नहीं कर सकता, जैसे सुपन देखते रहते हैं, देखते रहें, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद दूसरा, किन्तो कुछ मिलता नहीं है, इसी प्रकार इस जगत में अनेक ज्यान आई लोग हैं वो भी प्रहत्नेटों बहुत करते हैं किन्तों परमात्म क्या है उनकी पहचान नहीं होती है इसलिए वबी ववसागर में गोतेछाते रहते हैं बेशुद हो करके, निस्षे legitim हो करके यान तो है सब कुछ है, किन्तो पहचान नहीं है, ऐसी स्थिती बहुत लोगों की है सिने में कहें, इस अब ब्रह्म है, इस प्रकार के ज्यानि अथवास्वेम को वेदानती कहने वाले लोग कहते हैं ईक्षण में तो एक-टरफ तो कहेंगे दुनिया को इस आरा पहिए इन्या को आरव ब्रहम ही इन्या ही है सर्वाम्खल्विधं प्रहम "-भर्हह इन्या般 का ब्रहम्ध से परेपूर्ण है ऐसा बोल देते हैं फिर जहाँ इसमें अटक जाते हैं इसको सित्द नहीं कर पाते हैं तो फिर छेनेमे बंजयापूत पिर कहे देंगे जैसे बाज श्थ्री का पॉत्र नहीं होता है उसका कोई वो कहने के लिए ही है लेकिन होता नहीं है ऐसी दुनिया भी कहने के लिए अधारतम इसका कोई अस्तित्व नहीं है, ऐसा बोल करके नकार देते हैं, तो उसके लिए एक उधारण दिया दूसरा, मदमाते मर्कटे जिसे मर्कट बंदर को बोलते हैं, जिसे बंदर बड़ा चंजल होता है, किसी एक काम परस्थिर नहीं होता है, जो कुछ कर रहा होता है, वोई करता रहे ऐसा नहीं होता है, थोड़ी देर में एक, थोड़ी देर में दूसरा, और वो मर्कट बिये हैं, अधी मद से मस्त बन हुआ हो, अथवा तो ऐसे ज préf़आ जाता है कि मर्कट सी सुरापानम, तबह आषीनि के डमसनम आपना उसका किYes ने Şुरा tarafि पिला दिया असर पिला दिया तो उसे तो वह उसको कुछ होशी नहीं रहेगा तो वह क्या कुछ करेगा पते ही नहीं को उसमें vais 1990 काट दिया तो उ तो इधरक ऑधरक शेखले करता रहेगा इसतरह से अगतातित अधा कते तो ग्यानी लोग भी, परमात्मा ये है, ऐसा बोल नहीं सकते, परमात्मा का ये धाम भी बोल नहीं सकते, कभी अधर, कभी अधर, कभी अधर, कहां भटकते हैं, पदा भी नहीं चलता है। चिन में कहे सता असत, माया कच्वी कहीं नहीं जाये। फिर दूसरी बात में वो क्या कहेंगे कि माया ना तो सत्य और ना असत्य है, इसको तो कुछ बोली नहीं सकते है, क्योंकि व्यादान्त में ऐसे कहा भी है, अज्यानमतु सदसद असदग्हाम अनिरवचनियम तो ये सत और असत दोनों से अनिर्वचनी है, माया अनिर्वचनी है, तो वह बात भी बोल देते हैं, क्योंकि अब माया जूठिये कहें, तो जो कुछ देख रहा है, सत्या देख रहा है, ýसन आशारू लाखों गर्शन से सत्य ya बोलें, तो इसमें नित्या परलाया है, तो सत इसलिए सद असद दोनों से अनिर्वचनिया है इसा बोल देते हैं तो यह संग संसाद रड़े हुआ सब दोखे रहे फिर आए इसलिए जो लोग भी ऐसे लोगों से का संग करते हैं ऐसे लोगों से सुन लेते हैं तो उनका संसाद भी बढ़ता रहता है वो संसाद और द्रड़ हो जाता है तो सही क्या है बोल नहीं पाते हैं सब दोखे रहे फिर आए सब लोग इसी दोखे में दुनिया में चक्र कारते रहते हैं तो इसे देखा जाएं, तो माया सत्य भी नहीं लगती है, और असत्य भी नहीं लगती है, उसका कारण ये सत्य जैसी दीखती है, है असत्य, तो माया का अर्थ ही यह है असद अर्थ प्रकासी नहीं माया असद के को सत्य जैसा दिखा ले तो वही माया है उसको ना समझ करके फिर पाहर की बातों में उलच जाते है चिन में कहे है आप में चिन में कहे बाहर जब परमात्मा की बात बताने होती है तो कभी तो बोलेंगे अरे वो तो शरीर के अंदर ही तो विराज़मान है फिर वोई शरीर मर जाता है उसको चिता में जला देते हैं फिर कहें कि कि नहीं नहीं शरीर में नहीं हो तो बहार है धुड़ना पड़ेगा छीन में कहें माहें न बाहर है तो फिर दूसरा मत प्रस्तत करते हुए कहेंगे परमात्मतु न तो पिंड में है न ब्रह्मान्ड में है इस शरीर में भी नहीं है ब्रह्मान्ड में नहीं है इस से आगे है या को सब्द न कोई निरधार है तो इस प्रकार काने वालों की बात में कहीं भी निश्चितता, निश्चितता नहीं होती है, यह निरहरज सब्द नहीं होते हैं क्या कहना चाहिए. तो इस रहास्य को समझना जरूरी है वो इससे देखा जाए तो आत्मा है परमात्मा का आंसा है और दिल में परमात्मा को बैठाना चाहिए किन्तो जब शरीर छूड़ता है तो चेतना इस शरीर को छोड़ देती है और चेतना अपने मूल में समा जाती है तो शरीर में नहीं भी बोल सकते हैं, शरीर में है भी बोल सकते हैं, है बोलते हैं, तो रिदाय में धारण करना होता है, इसलिए बोल रहे हैं, और जब शरीर चूट जाता है, फिर चेतना निकल जाती है, तो परमात्मा भी इसमें नहीं रहते हैं, ये तो क्या है, आत्माओं और थोड़े समय के लिए शरीर को एक बहान के रूप में भेजा है तो इस शरीर में रहते हुए आत्मा दुनिया का भी अनुभव करशक्ती और परमात्मा के भी अनुभव करशक्ती है उसको जब ब्रह्मा ग्यान तार्तम ग्यान मिलता है तो परमधाम का अनुभव कर सकती है पूर्ण ब्रह्मा का अनुभव कर सकती है और हमेशा उनको अपने देल में बैठा सकती है किन्तो जब तक ख्याल नहीं होता है तब तक वो संद्य हमें बनी रहेगी इसलिए इस रहस्य को समझना आवश्यक है इसलिए कहते हैं कि जो लोग अनुभवी नहीं होते हैं जिनको दिखता नहीं है तो वो फिर संद्य के घेरे में रहते हैं संद्य में ही रहते हैं और संद्य की बाते करते हैं और जिनको दिखता है तो वो परमात्मा को देखेंगे और ऐसे लोग पिर दुनिया में कहने के लिए ज़्यादा उपलब्दों नहीं होते हैं वो भी बात आगे आएगी चेन में कचू आउरा कहे चेन में आउरा की आउरा इस प्रकार लोग हैं वो स्वयम ब्रहमीत होने से दुसरों को भी ब्रहमीत करते रहते हैं कभी कुछ बोलेंगे कभी कुछ बोलेंगे जैसे मामती श्री प्राणनाजी जब जुनागड में हरजी व्यास के साथ में चर्चा कर रहे थे तो उन्होंने पहले तो हर्जी व्यास से सुना सुनते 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 जब परमात्मा के विशाई में परमात्मा के धाम के विशाई में बात पहुँची तो हर्जी व्यास कभी कुछ बोलें कभी कुछ बोलें तो कोई स्वश्टता करी नहीं पा रहा है थे तो प्राणनाजी ने बोला आप मुझे स्पष्ट करके बता दीजिए क्योंकि आप जैसे विद्वान भी इधर से उधर भटक जाएंगे तो फिर दुसरों का क्या होगा तो भरजी व्यास को समय स्पष्टता नहीं हुई तो कुरोध आया तो आचारियों को गालिया देने लगे उन लोगोंने कुछ स्पष्टत किया ही नहीं है तो मैं आपको क्या बता दू सुपष्टत्रों में अलग-अलग बात कहिए ऐसा करके बताया तब स्री प्राण्या जी उनको समझाने लगे फिर उनने कहा कि अब मैं ठीक है आपने अभी तक जो कुछ कहा लेकर अब मैं कुछ बात करता हम उद्यान दे करके सुनी तो उसमें कांजी भी भाई थे तो वो प्राण्या जी को कहने लगे इनको जड़ा अक्षर और अक्षरातित की बात भी तो पूछ लीचिए तब स्री प्राण्या जी को जो साता है तो कहते हैं कि ये तो अक्षर की बात में गोथा खाने लग गए इनको क्या अक्षर और अक्षर आतित की बात करेंगे तब हरजी व्यास बिलकुल अश्चरे चक्कित होते हैं तो उस समय फिर कांजी भाई उनको याद दिलाते हैं आप बिमार हुए थे उस समय आपने मुझे आपने सब के बीच में ये बात कही थी कि आपके पुत्र लोग जब अंतिम कुछ शरिर चुटने जाता है चुटने को होता है तो उस समय जो कुछ करिया कर्म बगरे होते हैं वो कर रहे थे तब आपने बोला था मैं इस ब्रह्मान का जीव नहीं हूँ तो मेरे लिए ये सब करने की आवश्यक्ता नहीं है किन्तो मैं जा रहा हूँ तो मेरे मन में एक बड़ाई संदे है कि बड़ी चिंता बनी वी है कि मैंने आज तक किसी को ये बात ऐसी बोला तो उसको ना कहने वाला कोई नहीं मिला तो मैंने जिस बात को हाँ बोला तो उसको ना कहने वाला कोई नहीं मिला पर जिसको मैंने ना बोला उसको हां कहने वाला कोई नहीं मिला तो मुझे इस बात का दुख है तब कांजी भाई ने बोला कि मेरे मन में ये बात आई थी कि जब श्री प्राणनाजी से आप धर्मचर्चा करेंगे तो आपकी ये बात भी पूरी हो जाएगी आपका दुख भी दूर हो जाएगा तो प्राणनाजी ने कहा इसके लिए ही परमात्मा ने मुझे आपके पास में भेजा है तो अभी तक आप से मैं ने सुना तो परमात्मा को ऐसे हम ये है वो है नहीं बोल सकते हैं परमात्मा का धाम और यह सारी बाते हैं शाष्ट्रों में जो लिखाए वो सही है किन्तो उसको समझने के लिए पहले तो देखने के दृष्टी हमारी सही होनी चाहिए है और समझने के लिए हमारे अंताकरण में निर्मलता चाहिए और यथार्थ ग्यान चाहिए तब उनोंने इनी शाष्ट्र बचनों से पुर्ण ब्रह्म परमात्मा की बात समझाई तो उनोंने समझाया कि देखो, सब शाष्ट्रों में अलग-अलग तरीके से समझाया है बात एक ही है, हम लक्षे को नहीं देखते हैं, तो तरीकों को देखते हैं उसमें वहाँ पर ऐसा कहा तो वहाँ पर वह इसा कहा तो कोई कहने कि रीत भात परक परक है तो उसको लेकर कि हम लोग लड़ते जगड़ते तो बले ना अलग-अलग तरीके से कहा है लेकिन लक्षे तो एक ही परमात्मा का रखा उस लक्षे को देखना चाहिए, उस देखेंगे तो सारे तरीके समझ में आ जाएंगे, जैसे स्रिमत भगवत गीता में अक्षार अक्षार और उत्तम पुरस की बात कही है, तो इसी तरह से उपनिशदों में कहा है कि तुम जिस चीज को जिस की उपासना कर रहे हो वो परमात परमात्मा नहीं है, तुम परमात्मा के बाईयरूप के उपासना कर रहे हो, तो इथार्थ में पूर्ण प्रमात्मा को जानो पहिजानो, पूर्ण मदह, पूर्ण विदम, पूर्ण आत, पूर्ण मजच्यते, पूर्ण स्य पूर्ण मादाय, पूर्ण मेवावस्यते, आर्था कटन करते हैं, ये भूल दुनिया में बनी हुई है, इसलिए क्षण क्षण में बात बदलते रहते हैं, सो बात द्रड़ा क्यों हो वही, जाको बचन ना रहे बेठाओ रहे, तो जिनकी बात ही कहीं किसी एक ठिकाने पर टिकती नहीं है, तो वो अपने उसमें द्रड़ता में कैसे आ सकेंगे, सिद्धानत की द्रड़ता में, इसलिए अनवभ होना बहुत आवश्यक है, तो इनी शास्त्रों के माध्यम से ग्यान प्राप्त होगा, किन्तो शास्त्रों का बाईय ग्यान ही देखते रहे और बाईय रूप में ही बने बाईय ग्यान में ही रचे पचे रहे, उसके रहश्य तक नहीं पहुंचे तो परमात्म का अनवभ नहीं होता है, इसलिए कई संतों ने तो शास्त्रों के इन उल्जनों को भी समझाया है, वो भी बात आगे आती है, जैसे बालक अबावरा, खेले हस्तारोही, जैसे बालक अथवाबावला, पागल जैसे आदमी, तो ऐसे लोग क्या करते हैं, बालक कभी कभी कभी, खेलते हो हस्पी लेता है, फिर रूभी लेता है, उससे भी ज्यादा वो पागल होता है, वो कुछ भी करता है, कभी रूभ इस तरह से ऐसे साधु शाष्ट्र में द्रड़न सब्दा कोई कि जो बाइस साधक हैं जिनहों ने अंतरमुक हो करके आत्म तत्व का अनिभब नहीं किया है मत्र शाष्ट्र बचनों में ही ढूड़ते रहे हैं तो ऐसे लोग भी द्रड़न सब्दा कोई शाष्ट्रों के किसी बात पर वो द्रड़न नहीं हो सकते हैं तो उनको सब जगे अलग अलग दिखाई देता है भागवत में अलग पर इक अलग कहा है, गीता में अलग कहा है, बेदों में अलग कहा है, उपनिशदों में अलग कहा है, तो फिर है क्या चिछ? तो इसी संद्या में ही उलजे हुए रहते हैं तो ये एक उलजन है इसलिए शाष्त्रों को भी एक उलजन कहा है पहली कहा है ये ब्रह्मान्ड भी एक पहली है तो जिन लोगों को आत्मा का अनभव होता है वो ही इस पश्टरुप से आगे बढ़ सकते हैं ये बात कहना चाह रहे हैं, तो इस प्रकार के लोग होते हैं, एशवसिंग ससका, तो ये लोग दुनिया को क्या बोलेंगे, ये तो शशक, ससला, खरगुस, खरगुस के सिंग बोलेंगे, जैसे खरगुस के सिंग नहीं हो सकते, वेदान्त में ऐसे अलग-अलग उधारण भी दिये हैं, तो खरगुस के जैसे शिंग नहीं होते हैं, तो इस प्रकार सिये दुनिया का भी कोई अस्तित्व नहीं है, और बंजा, पूत, बाइराट, ये बिराट ब्रमान्द है, तो ये बंध्या के पूत्र की भात, ये नामी ले सकते हैं ये अथर्प में, ये कुछ ये नहीं, फूल अगन नाम धराए के उड़ाए देवे सब थाठ है, तो बोलेंगे, तो ये तो जैसे आकास में पुस्प नहीं होता, फिर भी आकास का पुस्प बोला जाता है, इसी तरह से ये दुनिया भी कहने मात्र के लिए अथार्प में नहीं है, बोलकर के पूरे द सब चीज को न कार रहे हैं, तो स्वेम को भी न कार रहे हैं, वो कुछ ख्याल नहीं रखते हैं, तो आप हो तो फूल अगगन, तो स्वेम भी तो गगन की फूल की तरह से मतलब आकास में पुस्प की तरह से अश्टितों हिन बन जाते हैं, वो उनको पता ही नहीं है, और हम ने तो सास्त्रों के बच्चन याद कर लिये हैं, सास्त्रों के उधारन याद कर लिये हैं, ऐसा करके अहंकार सिग्रस्त हो जाते हैं, बढ़ता जात गुमान उनका गुमान बढ़ता रहता है, देखी ता चल अचेतरे, देखते देखते ये चल रुपी माया है, उनको ठग ल विश्षिष्ट ग्यानिक अलने वाले लोगों को भी खब जाकर के ठख देती है, पता ही नहीं चलता है, तो ऐसा कहा जाता है, कि पवरानिक कथा एक पता ही गई है, जब व्यास्ची नियम बगेरे बना रहे थे, तो उन्होंने कुछ शलोक बनाए, तो उसमें एक शलोक आया तो उन्होंने कहा कि देखो, ये इंद्रियें की शक्ति इतने प्रवल होती है, कि विद्वान को भी बशिभूत कर लेती है, उसको भी माया के प्रते आकरिष्ट करती है, इसलिए किसी भी सम्यमि व्यक्ति को दूसरों के साथ में नहीं रहना चाहिए, थोड़ा सा, दूरी बनाय करके रखना चाहिए, तो जैमिनी जी को ऐसा बोलते हैं, अब कितना सत्य मालुम नहीं है, ये उपाख्यान भी हो सकता है और आख्यान भी हो सकता है, तो कहते हैं कि Jai Meera ji ise को यह बात जची नहीं, उनहीं बार बार तरक किया, ऐसे कैसी हो सकता साधारन लोग ठो भ्रहमित हो जाएं सही बात है लेखिन बेद्वान का मतलब तो जिसके पास मुह वेध्या आए वो वेध्वान, तो जिए बहीं कैसे ब्रहमित होंगे तो ऐसा बोला तो यहां दूसरा शब्द रखना चाहिए वेद्वान नहीं रखना चाहिए तो व्यास्ची ने कहा अभी तुस इस शब्द को ऐसे रहने दो तो बाद में फिर इस पर विचार करेंगा तो एक दिन परिष्टी थी ऐसी आई कि जैमिनी जी कहीं जा रहे थे तो राष्टे में बारिश बहुत हो गई और देखते देखते संध्या का समय हो गया तो बानी पानी में से बहुत भीगे तो अब आगे कहां जाएंगे तो ऐसे ठीठूरते हुए किसी जोपड़ी में पहुँचे तो वहाँ पर एक मैला थी तो उसने उनको रात्रे विश्राम के लिए जगा दे दी और दूसरे कपड़े भी दे दिये कि जिसके सब से उन्हों के भीगे हुए कपड़े उन्होंने सुखा लटका दिये निचोड करके और वो आराम करने लगे तो ऐसे में कहते हैं कि रात के समय पर तो उनको लगा कि ये तो निर्जन शेत्र में ये की महिला है तो उसके प्रती उनकी वाशना जागरत हुई तो उसकी बाद फिर वो आगे बड़े तो बाद में उनको लगा कि ये तो महिला कोई नहीं है वो ब्यास्ची स्वयम बाद में महिला नहीं दिखी ब्यास्ची दिखका है तब उनको पता चला कि अरे तो बिद्वान लोग भी माया मुह के बस में हो जाते हैं तो व्यास्टी ने उनको ये समझा, इस प्रकार से समझाया। तो कहते हैं कि जो लोग माया को हम पार कर सकते हैं, ऐसा आंकार रख करके आगे बढ़ेंगे, वो कभी माया को पार नहीं कर सकते हैं। जो लोग परमात्मा से प्रार्थना करेंगे, यह माया भी आपकी ही बनाई हुई है, इसलिए यह अपने फंदे में मुझे ना डाले, और मैं आपके ही चरण में रह सको, ऐसी व्यवस्ता आप कर दीजिए, ऐसा कह करके, जो लोग परमात्मा के सरनागत होते हैं, वही लोग म सत्ता स्ते स्वाली ना शास्त्रों में बहुत स्थानों परकः ही है, मारकर्णिय का दृष्टन दस्रे प्रांण जी ने भी दिया है। इसलिए कहते हैं कि ये माया बहुत चतुर है कोई ना परखे चल को इस माया को कोई पुरी तरह से परख नहीं पाया जंग से समझ नहीं पाया जिन चल में हैं आप जिस चल के अंदर स्वयम हैं वो चल से प्रभावित तो हैं लेकिन तो छल में रहते हुए छल को समझ नहीं पा रहे हैं तो न्यारा अख्षम जो छल थे तो परमात्मा तो इस छली नहीं छलवती माया से परे हैं, दूर हैं सो क्यों पाईए साक्षात, ऐसे परमात्मा को कौन साक्षात कार कर सकता है तो जो माया के प्रभाव में रहेंगे तो परमात्मा का साक्षात कार नहीं होगा क्योंकि वो माया के प्रभाव से मुक्त हैं तो परमात्मा की शरण में जाते हैं तो ही माया के प्रभाव से मुक्त होंगे इसलिए जाने अंजाने में भी परमात्मा के प्रतिसमर प्रहोना आवश्यक है अटक रहे सब इतहीं ज्यादातर लोग इसे माया में अटके हुए हैं आगे सब्द नपावे शेर तो उनके बचन है उबले वो शास्त्रों के बचनों के द्वाई देते हों किन्तों उनके बचन है किसे स्वष्ट मारक को पता नहीं सकते ए इंडगोलक बीच में याकिम वो अतत्तव चो फेर है यह पूरा ब्रह्मान्द है इसका गोलक पूरा यह इसका बर्तूल इसमें चारों तरफ माया इच्छाई हुई है चारों तरफ मोह तत्व है तो इस मोह तत्व के अंदर ही यह ब्रह्मान्द है ऐसे अनांत ब्रह्मान्द इस मोह जल में ताहिर रहे हैं कोटिश वहंदर आसा है, करोड़ों ब्रह्मान्द तो ब्रह्मान्द के अंदर भी माया का असर है ब्रह्मान्द के चारों रश्य भी माया नहीं घेर रखा है तो ऐसे में जो लोग परमात्मा की सरण में नहीं होते हैं वो भले शाष्ट्रों के बचन की दुआ ही देते हूं किन्तो उनको विपार का रास्ता नहीं दिखाई देता है सब्द जो सारे मुहल हूं सब के बचन हैं तो मुह तक की बात ही कह रहे हैं क्योंकि यह सब्द मुह से प्रकट हूए हैं और उनका एक लव एक मात्रा भी है ना निकस्या पार मुह से पर अखंड धाम की बात करने में सक्षम नहीं हो पाई है खोज खोज ताही सब्द को फेर फेर पड़े अंधार तो नहीं सब्दों को उधल पुधल करते हूए तो सब्द का एक सब्द के कई आर्थ ढोड़ेंगे किन्तु इस अंधेरे से अज्ञान से पार नहीं हो सकते हैं बार बार इशे में गोते खाते रहते हैं जैसे अंधे नहीं बनीयमाना यथान्दा अंधे लोगों से मार्गदर्शन किये हूए अंधों की भाती तो कुछ चर्म चक्षियों को दूसरा चर्म चक्षियों ही रास्ता दिखाने के लिए आगे बढ़ रहा है तो क्या रास्ता दिखाएगा विचारा उसको खुद कोई नहीं दिखाई देता है इस तरह से दुनिया में सब लोग अंधेरे में पड़े हुए हैं ए ख्वाबी दम सब नीदलों ए दम नीदई के आधार इनको ऐसी आत्माओं को ख्वाबी दम भी कहा है ख्वाबी दम वो इसे फार्शी का शब्दा है तो कते परंपरा में ऐसे लोगों को जो माया में भ्रमीत रहते हैं उनको ख्वाबी दम कहते हैं मतलब माया गरस्त जीव माया से प्रभावित जीव माया के जीव कहें तो कह सकते हैं तो ये माया तक ही इनकी सीमा है दोड़ दोड़ करके माया के अंतरगत की ही बातें समझ पाएंगे माया से आगे निकल नहीं पाते हैं तो इदमनीदय के आधार है तो इस शब्त माया के आधार में आधारित है जो कदी आगे बल करें यदि माया से पार करने का हो जाने का प्रहत्न भी करते हों तो भी तो गले निदई में निराकार तो परमात्मा तो निराकार है और हम भी निराकार है मन करके इस सिमाया में हैं रह जाते हैं उसे में डूब जाते हैं मिट जाते हैं वह सब वह हैं तो शपन के ही हैं यह को पेड़ ही नीद निदानड इनका मूल ही निद्रा है शपन का मूल है निद्रा नीद के पार जो खसम तो परमात्मा तो नीद से बारे हैं सो क्यों करें, सो एक क्यों करें, पहचान ऐसे परमात्मा को यह लोग कैसे पहचान कर पाएंगे यह बड़ी विशिष्ट बात यहां पर कहें, पूरी दुनिया है यह स्वपन की है तो स्वपना है, वो नीद से ही आए, वो स्वपना देखता है तो परमात्मा है, वो तो नीद से परे हैं, उनको कैसे पहचान से पाएंगे तो, जो नीद के प्रभाब में रहते हैं इससे ये समझना चाहिए कि ये जो दुनिया को बनाते हैं वो अक्षर ब्रह्म बनाते हैं जब वो संकल्प करते हैं तो संकल्प से ही मोहत अत्तो प्रकट होता है फिर माया का विस्तार बढ़ता है तो ये अक्षर ब्रह्म की मन की कल्पना है तो उस कल्पना से परे परमात्मा है जब हम इसको अक्षर ब्रह्म की कल्पना यथार्त रूप से समझेंगे और हम तो चैतने स्वरूप हैं परमात्मा ने हमें चैतना की रूप में इस दुनिया में भेजा है ये सुच करके हम अपने मूल को याद करने लग जाएंगे तो इस उसमें सुपन से परे परमात्मा को जान पाएंगे किन्तु लोग इसके लिए प्रहत्म नहीं करते हैं तो कैसे परमात्मा को पाएंगे बड़ी बुदवाले जो कहा भई सोशीतल भई इनभात जो बड़ी बुद्धी कहलाने वाले लोग हैं वो भी इस बाती ठंडे हो गए हैं उन्हांने भी परमत्मा के बाद थोड़ी सी कही किन्तो स्वश्टता किये भी ना रह गए ना पहचान चल वतने की न तो उनको माया की पूरी पहचान हुई और नहीं वतन की पहचान हुई परमधाम की पहचान हुई तो वो लोग तो सुन्य में ही समा गए तो उन्हांने परमात्मा को भी निराकार कह दिया निराकार सुन्य है ऐसा मान दिया तो यदार्त में देखा जाए तो परमात्मा इन सबसे भिन्ना है तो जिसको हम निराकार कहते हैं वो कोई सुन्य नहीं है तो निराकार सुन्य भी है और परमात्मा के लिए जहां शास्त्रों में निराकार शब्द का प्रयोग हुआ है वो किसी सुन्य के लिए अस्तित्व भी हिन स्थेदी के लिए नहीं है तो वहां कहने का तात्परिया यह है कि परमात्मा का आकार ऐसा ही है हम शब्दों के द्वारा निश्चित नहीं कर सकते हैं उनका आकार तो चैतन ये शुरूप है अदरी के लिए बस उसको हमेश करना चाहिए हम उनको विख्ष नहीं बदा सकते इसलिए परमात्मा को कई स्थानों पर निराकार ये है किंतो लोगों निराकार को सुन्ने समझलिया निराकार का आर्ट शुन्य भी होता है जहां कुछ हाई नहीं तो सुन्य मन्नल वो निराकार, तो इसलिए, जो लोग निराकार को सुन्य मानते हैं, तो वो लोग फिर सुन्य में ही समाज आते हैं, तो संकराचारी जी इस संदर्व में कहते हैं, परमात्मा इनसे साकार निराकार से विसिष्ट होते हैं, उनको समझना चाहिए, उन्होंने एक बड़ी विसिष्ट बात कही है, कहते हैं साकार असे बिनास अश्टी, जिसको तुम साकार कहते हो, इसका नास होगा, जो कुछ दुनिया दिख रही है, इसको सब लोग साकार मनते हैं, उसका तो नास होगा, जो नहीं देख रहा है, बर्मात्मा नहीं देख रहा है नाखों से, उनको निराकार बूल देते हैं, और निराकार को सुन्य मान लेते हैं, तो सुन्य का भी तो कोई अस्तितो नहीं है, तो इसलिए, साकार भी नास हो जाएगा, और जिसको तुम निराकार कहते हो, सुन्य पर नास हो जाएगा निराकार से सुन्य त्वात सुन्यष्यत, सुन्यष्य चा अवस्तु त्वात, सुन्यभी अवस्त्वने से तद अभयपक्षविभिन अभुक्ष अवस्तु घ्ञान अभुक्ष हाज। कज साकार और निराकार अंदोनों से भिन जो वस्तु है वो परमावान्स, उसको जानना चाहिए तो वस्तु क्या है? उसके लिए विरान्त में खाहा है वस्तु स्तो शक्चिद आनादा अनंत अद्वयर्म् Permma, साच्चित आनन्द आनन्द अद्वेत ब्रह्म है वो वस्तु है उनको समझना चाहिए तो साकर निडाकर के चकर में लोग पड़े हुए हैं इस बात को यहां पर समझा रहे हैं ए पोकार साधु सुनके हट रहे पीछे पाए तो ऐसी बचनों को सुनकर के जो लोग साधना करके आगे बढ़ने वाले लोगों पहें वो साधक भी परमात्म को तो पाया नहीं जा सकता है ऐसा मन करके निराशो करके लोड़ जाते हैं अपनी साधना से पार सोद किनना परी सब इतहीं रहे और जाए तो पार के सुधे किसी को भी नहीं रही और सारे के सारे यहीं के यहीं उलज गए हैं तो ज्यादा तर लोग इस पर कर्माया मोह में उलज जाते हैं तो कहते हैं जिनहों जैसा खोजिया जिनहों ने जैसी खोज की है सो बोले बुद्ध माफक जैसा अनवब की आपने बुद्धे के अनुसार वो लोग बात करेंगे मैं देखे सब्द सवन के जो गए जाहर मुखबक ऐसे अनेक लोगों के उपदेशों को उन बचनों को हमने भी सुना तो उन्होंने ये बात ढोल पिटा पिटा करके बताया कि परमात्मा निराकार है सुन्य है इस तरह से बोला वो बात हमने बहुत सुनी है किन्तु परमात्मा तो सुन्य निराकार से पा रहे हैं जिन्होंने अनुभव किया है उन्होंने ये बात स्वश्टरूप से कही है ये बात यहां पर समझा रहे हैं तो अभी के प्रसंग को यही पर रखते हैं अब आगे इसी बात को बढ़ाते हुए इस खूज के प्रसंग को और आगे बढ़ा रहे हैं उसको फिर अपने दूसरे दिन ये चर्चा करेंगे स्रिक्रिष्न कनहया लाल कीजे जो गए जाहर मुकबक जिनहों जैसा खूजिया सो बूले बुद्ध मापक मैं देखे सब्द सबन के जो गए जाहर मुकबक जो गए जाहर मुकबक स्रिक्रिष्न कनहया लाल कीजे